हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो हम जो पढ़ने वाले हैं वो है Gamma एवं Beta फंक्शन। Gamma एवं Beta फंक्शन क्या होता है, इसकी कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज और इनसे क्वेश्चन किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं, ये हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले Gamma फंक्शन। Gamma फंक्शन क्या होता है? Gamma फंक्शन एक इंटीग्रेशन होता है जो कि जीरो टू इन्फिनिटी होता है, e to the power minus x, x to the power n minus one d x, जहाँ पे एन जो होता है वो greater than equal greater than zero होता है। ये Gamma की फॉर्म में डिफाइन होता है। बेसिकली Gamma की वैल्यू क्या होती है, gamma n plus one. Gamma n की अगर वैल्यू देखेंगे, Gamma एन की जो वैल्यू होगी वो होगी Gamma एन बराबर n factor n minus one factorial. तो Gamma एन की value n minus one factorial होगी। तो Gamma एन प्लस वन की वैल्यू जो होती है एन फैक्टोरियल होती है। Gamma एन प्लस वन का एक प्रॉपर्टी भी होती है कि एन डॉट Gamma एन, क्योंकि अगर Gamma एन प्लस वन को देखें तो इसको लिख सकते हैं हम एन फैक्टोरियल, तो इसको लिख सकते हैं n factorial dot n minus one का फैक्टोरियल। तो जो ये हो जाएगा हमारे पास n factorial dot gamma n. तो यहाँ से ये प्रॉपर्टी भी प्रूफ हो जाती है। Gamma वन बाई टू की वैल्यू जो होती है रूट पाई होती है, इस प्रॉपर्टी को हम प्रूव करेंगे। और अगली प्रॉपर्टी जो होती है वो होती है हमारे पास gamma a dot gamma one minus a बराबर जो होता है वो होता है pi sine a pi, pi upon sine a pi, जहाँ पे ए जो है जीरो से वन के बीच में कोई एक इंटीजर होता है, नंबर होता है, कोई रियल नंबर होता है, जीरो से वन के बीच में कोई नंबर होता है। आ, एक एग्जांपल देखते हैं। एग्जांपल है x to the power four e to the power minus x d x, जहाँ पे जीरो टू इन्फिनिटी लिमिट है हमारे पास, ये क्या होगा डी एक्स। तो इसको हम सॉल्व करते हैं। Zero to infinity x to the power four e to the power minus x d x बराबर, अब x to the power four को क्या लिख सकते हैं, अगर हमें Gamma फॉर्म की इसमें लिखना है तो इसको एन माइनस वन की फॉर्म में लिखना होगा, तो इसको एक्स फोर को क्या लिख सकते हैं, फाइव माइनस वन, एक्स की power five minus one e to the power minus x d x. तो ये हो गया हमारे पास Gamma फाइव। Gamma फाइव बराबर हो गया फोर फैक्टोरियल जो कि ट्वेंटी फोर होता है। तो इस तरह से Gamma की हेल्प से हम Gamma फंक्शन की हेल्प से कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे आगे भी। आ, कुछ एक प्रॉपर्टी होती है जो Gamma वन बाई टू की वैल्यू पाई रूट पाई होती है, तो इसको प्रूव करते हैं। तो Gamma वन बाई टू बराबर क्या होगा, zero to infinity x to the power one by two minus one e to the power minus x d x. Simply इस फॉर्म में, क्योंकि एन की जगह वन बाई टू है तो एन की जगह वन बाई टू पुट किया तो यहाँ हो जाएगा e to the power minus x x to the power one by two minus one d x. ये हो गया हमारे पास। अब इसको क्या लिख सकते हैं हम, आ, इसको लिख सकते हैं one by two minus one, तो इसको लिख सकते हैं एक्स टू पर minus one by two e to the power minus x d x. ये हो गया जीरो टू इन्फिनिटी यहाँ पे लिमिट है। ये हो गया लेट वाई बराबर x to the power one by two, x to the power one by two, तो यहाँ से एक्स बराबर क्या हो जाएगा वाई स्क्वायर, सॉरी एक्स बराबर वाई स्क्वायर हो गया, तो यहाँ से हो गया डी एक्स बराबर टू वाई डी वाई। अब ये हो गया हमारे पास डी एक्स बराबर टू वाई डी वाई। अब ये वैल्यूज हमने यहाँ पे पुट की तो ये हो जाएगा हमारे पास x x square minus one by two, चूँकि एक्स बराबर हमने वाई स्क्वायर माना है, या, या बोले एक्स की पावर वन बाई टू बराबर वाई माना है, तो एक्स पर माइनस वन बाई टू बराबर वाई इनवर्स, ये हो गया y inverse e to the power minus y square, यानी एक्स की जगह क्या लिखेंगे हम वाई स्क्वायर, तो, तो ये हो गया e to the power minus x y square और two y d x d x की जगह टू वाई डी वाई, तो टू वाई डी वाई, वाई से वाई कट जाएगा, तो ये हो गया हमारे पास टू। अब चूँकि लिमिट भी अगर हम देखें तो जैसे y x tends to infinity जा रहा था तो वाई भी इन्फिनिटी जाएगा, तो यहाँ पे limit b tends to infinity हम अप्लाई कर सकते हैं। ये हो गया हमारे पास। अब फ्रेंड्स यहाँ पे अगर देखें तो two limit b tends to infinity zero to infinity e to the power minus y square. अब एक हमारे पास प्रॉपर्टी होती है, इसका प्रूफ अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। अब minus infinity to infinity e to the power minus y square d y equal to होता है हमारे पास रूट पाई। अब चूंकि हमें जीरो टू इन्फिनिटी चाहिए और ये फंक्शन सिमेट्रिक फंक्शन है, क्योंकि वाई की जगह माइनस वाई पुट करने पे इक्वेशन में कोई इफेक्ट नहीं आएगा, तो ये हो जाएगा e to zero to infinity e to the power minus y square d y बराबर रूट पाई अपॉन टू। तो ये हो गया हमारे पास। तो ये e to the power minus y square d y zero to infinity बराबर क्या होता है रूट पाई अपॉन टू, तो रूट पाई अपॉन टू यानी ये हो गया। इसकी वैल्यू हमारे पास ये जो Gamma वन बाई टू था, इधर वैल्यू आ गई टू, ये हमारे पास जो कि यहाँ से बाहर आया था ये two into root pi by two, तो ये टू से टू गया, Gamma वन बाई टू बराबर आ गया हमारे पास root pi, gamma one by two बराबर रूट पाई, इस तरह से इजीली आ गया। अब ये एक एग्जाम्पल है, एक्सरसाइज करना है, एवेल्यूएट करना है हमें zero to infinity x to power three by two e to the power minus x d x. तो इसको सॉल्व करने के लिए हम इसको क्या पुट कर सकते हैं, चूँकि हमें Gamma फॉर्म चाहिए, Gamma फॉर्म क्या होती है zero to infinity x to the power n minus one e to the power minus x d x. तो यहाँ एन माइनस वन बराबर क्या है, एन माइनस वन बराबर थ्री बाई टू, तो यहाँ हो गया हमारे पास एन बराबर three by two plus one यानी कि फाइव बाई टू, तो एन बराबर फाइव बाई टू है यहाँ पे हमारे पास। तो ये simply gamma five by two आ गया। तो Gamma फाइव बाई टू की वैल्यू क्या होगी, Gamma फाइव बाई टू की वैल्यू जो होगी Gamma फाइव बाई यानी five by two minus one factorial, तो ये हो गया हमारे पास थ्री बाई टू फैक्टोरियल, तो ये हो जाएगा three by two into one by two, three by two into one by two और उसके बाद Gamma वन बाई टू। तो Gamma वन बाई टू की वैल्यू रूट पाई, तो three by two into one by two into root pi, तो ये हो गया three by four root pi. तो इस तरह से ये क्वेश्चन सॉल्व किए जा सकते हैं। ये आपके लिए एक एक्सरसाइज है, ये आपको सॉल्व करना है। Evaluate zero to infinity x to the power five by two e to the power minus x d x. इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है और सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताना है। उसके बाद आता है हमारे पास बीटा फंक्शन। बीटा फंक्शन जो होता है बेसिकली बी एम एन बराबर zero to one x to the power m minus one, one minus x to the power n minus one d x, जहाँ पे m greater than zero and n greater than zero होता है। तो इस तरह से बीटा फंक्शन को डिफाइन किया जाता है। अब बीटा फंक्शन की कुछ प्रॉपर्टीज होती है कि बीटा एम एन बराबर होता है बीटा एन एम, और बीटा एम एन की वैल्यू जो होती है वो होती है gamma n dot gamma n upon gamma m plus n. ये इसकी एक प्रॉपर्टी होती है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, इसको हम प्रूव कर सकते हैं। तो लेट Gamma हम, हम बीटा, बीटा फंक्शन को ए बी की फॉर्म में ले रहे हैं। इसमें हम एम की जगह बेसिकली ये एम है, ये एन है, तो यहाँ से हम समझते हैं। तो बीटा फंक्शन को किस तरह से डिफाइन होगा फिर zero to one x to the power a minus one, one minus x की power b minus one d x. अब यहाँ इसको सॉल्व करने के लिए लेट हम सपोज कर लेते हैं एक्स बराबर y plus one by two. हमने एक्स की जगह y plus one by two put कर देंगे तो y plus one by two put करेंगे तो यहाँ पे अब पहले हम लिमिट देखते हैं, लिमिट क्या चेंज होगी। जब x बराबर जीरो है तो y बराबर माइनस वन बाई टू, जब x plus one by two equal to zero and y बराबर माइनस वन बाई टू, और जब ये वन है तो वन बाई टू, तो लिमिट हो गई इसकी minus one by two to one by two. और ये हो गया हमारे पास x से one by y plus one by two आ जाएगा तो one by two plus y इसकी पावर ए माइनस वन। इसी तरह यहाँ पे तो वन माइनस, अब यहाँ पे x y minus one by two आ जाएगा तो ये हो जाएगा हमारे पास one by two minus y, ये वाली टर्म की power b minus one d y. अब हमने सपोज कर लिया now let y बराबर t upon two s, y बराबर टी अपॉन टू एस कर लिया तो हमारे पास यहाँ से आ जाएगा हमारे पास बीटा ए बी बराबर, अब वाई बराबर हमें क्या पुट करना है टी अपॉन टू एस। तो इस कंडीशन में जहाँ पे टी जो है वो एक फंक्शन है और एस जो है कांस्टेंट की तरह ट्रीट करेगा। ये हो गया हमारे पास। तो यहाँ पे वाई की जगह यहाँ पे पुट किया हमने आ, तो जैसे यहाँ पे पुट करेंगे तो ये हो जाएगा one by two plus T upon two S, तो ये हो जाएगा हमारे पास। इसका एलसीएम लेंगे तो ये एलसीएम लेने पे टू एस एलसीएम आ जाएगा, एस प्लस टी, तो ये हो गया। इस तरह से यहाँ पे पुट किया वाई की जगह तो हमारे पास एस माइनस टी और नीचे टू एस आ जाएगा। उस टू एस को हमने टू एस की पावर, क्योंकि यहाँ पे ए माइनस वन है और यहाँ पे बी माइनस वन है, तो यहाँ पे टू एस की पावर ए माइनस वन आएगी, यहाँ पे टू एस की पावर बी माइनस वन आएगी। अब चूँकि टू एस की पावर यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी टू एस की पावर ही है, तो इस कंडीशन में ये ऐड हो जाएंगे दोनों पावर, तो ये टू एस की पावर ये हो जाएगा A plus B, A plus B और ये हमारे पास माइनस वन माइनस वन, तो ये हो गया हमारे पास माइनस टू। अब ये माइनस ये हो गया हमारे पास। जब ये हो जाएगा तो हमारे पास अगर यहाँ से देखें तो y बराबर टी अपॉन टू एस, तो डी वाई बरा-, डी वाई बराबर लिखेंगे तो आ जाएगा D T upon two S, तो D T upon two, two S, तो यहाँ पे डी टी आ गया और टू एस, तो ये हो गया टू एस की power A plus B minus one. अब टू एस की पावर ए प्लस बी, चूँकि एस जो है एक कांस्टेंट की तरह ट्रीट कर रहा है, तो टू एस की power A plus B minus one इधर आ गया, इंटीग्रेशन से निकल के यहाँ पे आ गया। ये वाली टर्म पूरी जो है थी, जो, जो नीचे वाली टर्म थी वो इधर आ चुकी है। तो ये हो गया एस प्लस टी की power A minus one, S minus T की पावर बी माइनस वन। अब multiply by e to power minus two S, दोनों तरफ हमने मल्टीप्लाई कर दिया e power minus two S, then integrate with respect to S. उसके बाद हमने इसको with respect to S integrate कर दिया, जहाँ पे एस जो है वो जीरो से और ए के बीच में कोई नंबर है, तो यहाँ से हो गया B, B A zero to A e to the power two S और two S A to the power A plus B minus one D S, और यहाँ पे zero to S minus S to S e to the power minus two S S plus T A minus one S minus T B minus one D T, और उसके बाद डी एस यानी कि एस के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन दोनों तरफ से। तो ये हमारे ये, ये करने पे हमारे पास take limit as a tends to infinity, हमने लिमिट जो थी यहाँ पे इसको ए टेंड्स टू इन्फिनिटी ले लिया। तो उस कंडीशन में हम अगर देखें तो ये हो गया हमारे पास one by two B upon A, क्योंकि ये वैल्यू क्या हो जाएगी उस कंडीशन में, ये इसको अगर देखें तो ये क्या हो गया हमारे पास, E to the power minus two s two s और a plus b minus one. तो ये अगर हम Gamma फ़ंक्शन से कंपेयर करें तो वो, वो क्या होता है, e to the power minus x x to the power n minus one of d x और ए टेंस टू इन्फिनिटी है हमारे पास, तो ये क्या हो जाएगा Gamma एन। तो Gamma एन यानी, और यहाँ पे टू एस की जगह क्या कर, एक्स ट्रीट कर रहा है, ये हो गया। तो फ्रेंड्स ये हो गया Gamma ए प्लस बी। अब वन बाई टू कैसे आया, तो वन बाई टू आने के लिए हमें यहाँ पे देखना होगा, क्योंकि चूँकि यहाँ पे ये हमारे पास टू एस टू एस, तो यहाँ पे जो डी एस भी होना चाहिए टू ऑफ डी एस होना चाहिए, तो इसके लिए हमने टू से डिवाइड कर लिया। तो इस तरह से ये आ गया हमारे पास one by two B A B gamma A plus B और limit a tends to infinity zero to a minus s to s e to power minus two s s plus t a minus one s minus t b minus one d t of d s. Let sigma, अब हमने सिग्मा बराबर s plus t and tau बराबर s minus t, so we integrate over. अब ये हमने ये ले लिया, तो इससे हम इंटीग्रेट कर सकते हैं। यहाँ से sigma plus t less than equal to two a आ जाएगा एंड सिग्मा और टी जो है वो greater than equal to zero है। सिग्मा और सिग्मा प्लस टो करेंगे तो सिग्मा प्लस टो बराबर क्या, एस से एच एस कट जाएगा, सॉरी टी से टी कट जाएगा। अगर सिग्मा प्लस एस भी करें तो ये जाएगा टू एस, और टू एस चूँकि हमारे पास हमने क्या लिया है यहाँ पे देखो zero to s less than equal to a, तो यहाँ से इसकी प्रॉपर्टी के हेल्प से यहाँ से ये ये टर्म भी हमारे पास लेस देन टू ए होगा। सिंस एस बराबर यहाँ से अगर हम देखें तो इन दोनों को ऐड करने पे टी से टी कट जाएगा, तो एस बराबर क्या आ जाएगा one by two sigma plus tau, और इस तरह से टी बराबर one by two sigma minus tau, तो ये हो जाएगा। तो यहाँ से हमने the Jacobian Jacobian जो है वो किस तरह से निकाला जा सकता है, जे बराबर इसका कोएफिशिएंट एंड इसका कोएफिशिएंट फिर इसका कोएफिशिएंट, तो ये हो गया one by two one by two. उसके बाद इसका कोएफिशिएंट वन बाई सॉरी इसका coefficient one minus one by two and one by two, तो ये इसका सॉल्व करने पे हमारे पास वन बाई टू ही आ जाएगा, क्योंकि इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो one by four plus one by four, ये वन बाई टू आ गया। तो यहाँ से हमारे पास one by two beta A B gamma A plus B बराबर आ गया limit a tends to infinity और रियल पार्ट पे zero one upon two e to the power minus sigma plus tau a to the power a minus one tau to the power b minus one d tau, ये आ चुका है d tau and d sigma.
अब जब ये आ चुका है हमारे पास तो यहाँ से beta A B gamma A plus B बराबर ये हमारे पास zero to infinity zero to infinity e to the power minus sigma plus tau e to the power a minus one tau to the power b minus one d tau d sigma. तो ये हो जाएगा हमारे पास zero to infinity zero to infinity, या इसको क्या लिख सकते हैं, e to the power minus sigma e to sigma to the power, तो e to the power minus sigma इसके साथ और sigma to the power a minus one, ये एक टर्म ये हो गई, और e to the power minus tau और b to tau to the power b minus one, तो ये हो गया हमारे पास zero to infinity e to the power minus sigma e to the power sigma to power a minus one d sigma, और ये zero to infinity e to the power minus tau tau to power b minus one d tau. तो ये क्या हो गया, Gamma ए हो गया और ये Gamma बी हो गया। तो हमारे पास बीटा ए बी बराबर Gamma ए ए बी और A plus B, gamma A plus B. तो ये हो गया हमारे पास Gamma ए प्लस बी का फॉर्मूला। उसके साथ ही कुछ और रिजल्ट्स हैं, जैसे ये हम हम पहले देख चुके हैं बीटा एम एन बराबर beta N M zero to pi by two sine two m minus one d x dot cos two n minus one x d x बराबर gamma m gamma n upon two gamma m plus n. एक ये भी इंपॉर्टेंट फार्मूला होता है जो कि हमें याद रखने वाला फार्मूला है, इसको भी हम प्रूव कर सकते हैं। अगर किसी को प्रूफ चाहिए तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। Zero to infinity q x की power q minus one upon one plus x d x, जहाँ पे इसका जो सॉल्यूशन होता है वो होता है हमारे पास gamma q upon gamma one minus q बराबर pi upon sigma q pi, जहाँ पे क्यू की वैल्यू जीरो से वन के बीच में होती है। अब बीटा डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड कुछ एग्जांपल्स, जैसे जीरो एक हमारा एवुलेट करना है zero to one x to the power four one minus x to the power three d x, तो इसको सॉल्व किस तरह से कर सकते हैं। तो ये हो गया zero to one x to power four one minus x power three. तो यहाँ पे अगर इसको हम लिखना चाहें तो किस तरह से लिख सकते हैं Gamma डिस्ट्रीब्यूशन की बीटा डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूशन की फॉर्म में बनाने के लिए। तो ये हो जाएगा हमारे पास यहाँ इंटीग्रेशन है zero to one x to the power, इसको लिख सकते हैं five minus one one minus power four minus one d x. तो ये हो गया बीटा फाइव एंड फोर। तो बीटा फाइव तो gamma four five gamma four upon gamma five plus four, तो ये हो गया Gamma नाइन। तो four factorial upon three dot three factorial upon eight factorial, इसको सॉल्व करने पे वन अपॉन और टू एट्टी आ जाएगा आंसर इजीली। ये एक्सरसाइज आप भी सॉल्व कर सकते हो, zero to one x square one minus x x power six d x, इसको किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं ये आप खुद सॉल्व करके बताएंगे।
इस तरह के कुछ और भी एग्जांपल्स हो सकते हैं, जैसे आई बराबर ये एग्जांपल है zero to one root x one minus x, इसका इंटीग्रेशन किस तरह से निकाल निकलेगा ये आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। इसका भी सॉल्यूशन करके आप बताओगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। अगर सॉल्यूशन नहीं आता है तो आप मुझसे WhatsApp कर सकते हो। मेरा WhatsApp नंबर है 9460689761 और mail कर सकते हो H I T E S H M double E N A nine seven eight five one at the rate gmail dot com. तो यहाँ पे भी आप मुझे कमेंट कर सकते हो या mail कर सकते हो। और नेक्स्ट सेक्शन में जो पढ़ेंगे हम और कुछ एग्जांपल्स पढ़ेंगे जहाँ पे using gamma function to evaluate integrals, integrals निकालने के लिए Gamma functions का यूज किस तरह से करते हैं और Beta फंक्शन का किस तरह से यूज करते हैं, कुछ वीडियोज़ उसके और पढ़ेंगे हम। Thank you friends.